कि नमस्कार आप देख रहे हैं सिटी तेलकर न्यूस आज की सिटी तेलकर न्यूस में हम आपको बताएंगे कि पानीपत में बस्पास सुप्रीमों मायावती का जनमदिर मनाया गया पानीपत में दो बड़ी अपराथिक खटनाएं हुई और उसके साथ साथ बात करेंगे जी जीन में कॉंग्रेस प्रत्याशी रंदीप सुर्जेवाला के समर्थन में निर्दलिय अंशुल सेंगला ने लिया नाम वापिस सभी दलों के निशाने पर हैं सुर्जेवाला इन अलो बस्वा कारेकरदाओं ने केक काटकर मनाया बीएसपी सुप्रीमो मायावती का चन्मदिर पानीपत में बंजाब एंड सिंद बिंक की रेट राइट चौक ब्रांच में हुआ चूरी का टिफल प्रयास पूरो पुलिस अधिकारी जितेंदर खुराना पर हुआ अमला पुरानी रंजिश को बताया जा रहा है वचे सिवर अस्पताल में हाथ से बनाई जा रही हैं ओपीडी की पर्चियां मरीज हो रहे हैं परेशान विश्व परसिद कलंदर साहिब दरगाह में पिछले दर्वासे की ओर चलाया गया सफाई अभियान यूआ उम्खेल मंद्राले की पहल पर 24 जनवरी को स्टी कॉलिज में होगा जिलास तरिये यूआ संसत का आयोचन सफाई करमचारियों के एक वर्ग ने प्रधानपद के चुनाव में लगाया धांदली का आरो और जंप रोप नेशनल कंपिटीशन में जीत हासिल करने वाली पानीपद की लड़कियों ने उपाई सुमेदा कटारिया से की मुलाखा नमस्कार एक बद फिर से आपका भी नंदन आएए अब एके करके सिलसलेवार तरीके से जान लेते हैं सभी ख़बरों को विस्तार से सुमवार वा मंगलवार की रात को लालबती चौकसित पंजाब एंसिंद बैक में दो यूकों ने सेंद लगा कर चोरी का प्रयास किया सिर्धाना प्रभारी संदीब कुवार ने बताया कि सुबह लगबक नो बजे उन्हें सूचना मिली सुचना पाकर पुलिस मौके पर पहुंची और CCTV कैमरे की फुटेस को देखा तो दो यूकों ने पीछे से AC हटाकर बैंक के अंदर सेंद लगाई थी ATM का हुट तोड़कर चोरी का प्रयास किया सुचना पाकर CIA 1, CIA 2, CIA 3 और FSL की T में मौके पर पहुंची और चांच शुरू कर दी थाना प्रभारी संदीब कुवार ने बताया कि मुखे प्रबंधक सरबजीत सिंग ने अपनी शिकायत में बताया है कि संवार की शाम को वे बेंक को अच्छी तरह से बंद करके गए थे और सुबह गाड ने जब बेंक खोला तो वो हग का बखा रह गया उससे देखा कि ATM का हुट तूटा हुआ था इसके जलते बेंक में अफरात अफरी मच गई बेंक को पूरा दिन बंद रखा किया वही मौके पर पहुँचे ग्रहको ने क्या कहा आई आपको ये भी सुनवाते हैं पानिबत के सिविल अस्पताल में OPD की परचिया मैनुवली बनने से मरीजों में परेशानी बनी रहती है गौरतलब है कि एक नावंबर को सिविल अस्पताल की नई प्रेटिंग का उत्खाटन हुआ था और तब से लेकर अब तक केम्पीटर खराब है इसके चलते करमचारी हाथ से ही परचियां पना रहे हैं इसी कारण इलाज कराने आए मरीजों को लंबी लाइनों में खड़े होकर इंतसार करना पड़ता है ऐसे में अस्पताल प्रबंधन के लावरोही पूरी तरह से खुलकर सामने आ कई है जो प्रेशन क्रिटिकल होते हैं उन्हें परची के लिए लंबे समय के लिए लाइन में जब खड़े होना पड़ता है तो उन्हें काफी जादा मुश्किल होती है इस पारे में जब सेडितेल का टीम ने सिवल अस्पताल में अपना इलाज करने आये मरीजों से बात की तो उन्होंने अपना दुख़़ा रोते हुए विवस्ता की पोल खोलने का काम किया जाहिर है कि डिज़िटल भारत का दावा करने वाली भाजपा सरकार नागरिक अस्पताल में मरीजों को ये एक आहम सुईदा देने में भी विफल साबित होती दिख रही है यहां पे जो कंपूटर है पिछले तीन-चार मेनों से खड़ाब 11 वाट चुंगी पर उस समय लोगों का जमावड़ा लग गया जब एक स्थानिय निवासी जितेंदर खुराना को खून से लत्पत पाया गया पिडित ने अपने पडोसी पपु छाबड़ा समेथ अन्ने कई लोगों पर हमला करने का आरोप लगाया है जितेंदर का कहना है कि वो सुभे घर से अपनी दुकान के लिए जा रहा था तो रास्ते में खात लगा कर बैठे आरोपियों ने उस पर हमला कर दिया जिससे पूरी तरह से खायल हो गया उसका कहना है कि उसका आरोपियों के साथ काफी समय से दुकान को लेकर छगड़ा चल रहा है और इसी कारण उन्होंने रंजिशन उस पर हमला किया है गायल खुराना का पानीपत के सरकारी अस्पताल में इलाज चल रहा है उहीं चांचा दिकारी का कहना है कि उनके पास सूचना आई थी और उसी के मतेनसर धारा 14223 और 506 में मामला धर्ज कर लिया गया है गरतलब है कि चेहिंदर ने हरियाना पुलिस से पतोर सब इस्पेक्टर सिवा निवरती ले ली थी है लगातार मेरे साथ जगड़ा बाजी गाली गलोच चाको दिखा पहले से रोज हो रहे हैं लेकिन कोई सुनवाई ना करने के कारण आज भेरे नोंने क्या किया एक पपू चामड़ा है गोरो कसाई पंड़त है एक पर्मीन पंड़त है उसका बड़ा भाई एक कुनाल बादसा है एक राजु कहत्री है आजवनी नंबरदार है ये ये जणोंने दो मूँ ड़के हुए हैं मूँ ड़के हुए थे उन्होंने एक एक ने चाकु लिया हुआ था तीन ने डंडे बिंडे पकड़े हुए थे तो पपू चाबड़ा ने उसको चाकु गोरो को पकड़ाया लेकिन गोरो डंडो से पीट रहा था पर गोरो वो जब चाकु पकड़ाने लगा तो चाकु नीचे गिर गया नी दो ऐगर कर चाकु भी मारते पानिबत के समासेवी द्वरा कलंदर साहिब दर्गाह में पिछले दरवाजे के क्षेत्र में एक सफाई अभियान चलाया गया इस मौके पर समासेवी इर्फान ने बताया कि यहां देश विदेश दे रोजाना भारी तादाद में चाहिरीन आते हैं और इस फैली हुई गंदकी को देखकर उन्हें निराशा का सामना करना पड़ता है ऐसे में दरगाह की शान और पानिबत शेहर के मान की खातिर अब यह फैसरा लिया गया है कि यहां पर गंदकी नहीं रहने दी जाएगी बुद्वार को ने वाले नगडिकम सफाई करमचारियों के प्रधान पत के चुनाव को लेकर करमचारियों के एक वर्ग द्वारा इसका विरोध किया गया गरतलब है कि तीन वर्ष के लिए प्रथान को चुना जाता है लेकिन करमचारियों के सवर्ग का आरोप है कि वर्तमान प्रथान सुभाज चंडालिया द्वारा केवल अपने चहेतों को ही वोट डालने के लिए मेंबर्शिप में तर्च किया गया है इसी के विरोध सुरूप काफि संख्या में करमचारियों ने सुनिल कुमार के अगवाई में उपाय को क्यापन दिया और चुनाव को अरद्द करने की मांगी वहीं उपाईक द्वारा इस चुनाव को यूनियन के चुनाव बताते हुए किसी प्रकार का हस्तक्षेप करने से मना कर दिया गया नगर निगम के सभी सपाई करमचारी जो के मेडम बीची से मिलने आये हैं और हमने हमारे जो पिछे परधान है सुबाच चंडा लिया वो हमारे बोट डालने का दिकार चीन रहा है हमारी मेंबर्शिप नहीं काटी है और हम इस चुनाव को स्तागित कराना चाहते हैं मेडम से मिलकर क्योंकि हमारे को बोट डालने का दिकार नहीं दिया हमने 33 साल होगे नोकरी करते हुए और हमार को बोट डालने का अधिकार हमार से छीन लिया गया और ये चुनाव जो आयर रद करे जाए और आगे हमारी सभी की मेंबर्शिप काटके ने और चुनाव लड़ने का भी अधिकार दिया जाए महराश्ट के नासिक में हुई चंप रोप नैशनल प्रतियोगीता में पानीबत की बेटियों ने जीत हासिल का जिले और प्रदेश का नाम रोशन किया है उन्होंने ये साबित किया है कि हर्याना की बेटियां किसी भी क्षेतर में पीछे नहीं हैं हमने आपको पहले बताया था कि महराश्ट के नासिक में ये प्रतियोगीता पांच से आठ जनवरी तक खेली गई थी जिसमें पानीबत की साथ बेटियां शामिल हुई थी उन्होंने छे सिल्वर और एक ब्रांज मेडल हासिल किया कोच सुमिता आरे ने बताया कि पानीबत महाशने पर उन्हें आज उपायुक सुमिता कटारिया द्वारा पुलाया किया था और उपायुक ने पानीबत किन बेटियों की खुले दिल से प्रशंसा की हम 15 जूनियर नैशनल जंप्रोप चैंपियंशिप महराशना नासिक में हुई थी अभी उसी में हमारी फालिकत की साथ लड़कें ने पार्टिस्पेट किया था और सभी के मैडल आए आज हम डीसी मैं से मिलने के लिए आए हमने हमें बुलाया था हँष्साट की पर्बलम फो भी ठीक होती है फोरफ डलैप फोरेंसिक लैप गिलता हमें कि7 फोरूल यहाजक यहाज रा रही है प्रस्ति कुद में से वह ठीक होती है और रिसा वाड़के उसना हाय वारिप बार्धान चार्लक होती है तो इसलिए हमारा गेम जंप रोट है 15 जनवरी को BSP सुप्रीमों मायवती का 63 जनम दिन मनाया गया इसे जन कल्यानकारी दिवस के रूप में आयोचित किया गया कार्यकरताओं ने केक काट कर खुशी मनाई पाटी के हर्याना प्रभारी ट्रक्टर गुर्मुक ने इस आउसर पर अपनी उपस्तिती दर्च करवाई उन्होंने जीन उपचनाव में इनलोगस पाटपंदन के प्रत्याशी उमेशिंग रेडू को जेताने की सभी कार्यकरताओं से अपील की विशम में आज बड़े पैमाने पर आदर्निया बहन कुमारी मैवती जी का जनम दिवस जन कल्यान कारी दिवस के नाम पर मनाया जाता है मैं आपको सभी को आदर्निया बहन कुमारी मैवती जी के जनम दिवस पर लख लख वदाई देता हूँ भारत के युवायम खेल मंत्राले की पहल पर पानिपत के स्टी कॉलेज में 24 जनुरी को जिरास्तरिय युवासंसत का आयोचन किया जा रहा है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोती ने हरते संसतिय प्रणाली को विक्षित करने देश में जन्विमर्ष को बढ़ाने और युवाओं में संसतिय प्रतिस्पर्था का ग्यान बढ़ाने के मकसद से ये इच्छा जाहिर की थी राशे सर पर आयोचित होने वाली संसत में विजेता को 2 लाख रूपए उप विजेता को 1.5 लाख रूपए और तीसे स्थान पर आने वाले प्रतिभागी को एक लाख रूपए का नकत पुरस्कार दिया जाएगा प्रिंस्पल डॉक्टर अन्पम अरोडा ने बताया कि जिलासरीय संसत की जो जिम्मेदारी उन्हें मिली है ये उनके लिए करव की बात है इसमें 18-25 आयोवर्ग के युवा अपने विचारों और भावनाओं को सरकार के नुमाइंदों तक पहुँचाएंगे डिस्टल प्रक्रिया के लिए प्रतिभागी पोर्टल पर 12-18 जनवरी के दौरान अपना 90-120 से किंड का वीडियो अपलोड कर सकते हैं जबकि वाकिन प्रक्रिया में 17-19 जनवरी तक इच्छुक प्रतिभागी कॉलेज में कौर्जिनेटर डॉक्टर राकेश गर्क या सम्म कमीटी से मिलकर अपनी प्रेसेंटेशन दे सकते हैं दूनों माध्यमों से 50-50 प्रतिभागी इस जीला स्तरिय युवासंसद के लिए चायनित किये चाहेंगे और इस से उपर के स्तर पर युवासंसद में विचार विमर्ष के माध्यम से 18 वर्ष से 25 वर्ष की आयू के उन युवाओं की आवाज सुनना जो अपने मतादिकार का प्रयोग कर सकते हैं प्रंतु चुनाव में उम्मीदवार के रूप में चुड़ाव नहीं लड़ सकते दूसरा युवाओं को जनता के मुद्दों में सैभागिता के लिए प्रोसाहित करना आम आदमी के विचारों को समझना अपनी राय बनाना और उसे प्रकर तरीके से अभी व्यक्त करना तीसरा निरने लेने की शमता का विकास करना और उसमें वृद्धी करना शौथा यु जचा को व्यवस्थित और कारगर ढंसे करने के लिए नियमों का अनुपालना अनिवारिया है अगला बिंदू 2022 में नए भारत के विजन पर उनकी राय प्राप्त करना और उनका प्रलेखन करना अंतिम बिंदू नीती निर्माताओं और इनका करियान नीती निर्माताओं युवाओं के विचारों के बारे में अवगत कराना ताकि उन पर अमल किया जासे इसके साथ ही गेरिश मानों को दीजे इजासत अगले अंक में आप से फिर मिलेंगे तब तक के लिए सिर्देल्गा टीम कियों से नमस्कार